प्रिय दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे N कहाँ silent होता है। देखिए, यहाँ पर लिखा है कि एम के बाद N होगा, एम के बाद N होगा, वहाँ N silent होगा। तो ऐसी स्थिति में जो अक्षर silent होता है तो उसे नहीं पढ़ा जाता। तो ठीक उसी प्रकार जब एम के बाद N होगा तो N को नहीं पढ़ा जाएगा। उदाहरण के लिए देखिए, एम के बाद N होगा तो N silent होगा, जैसे ओटम अर्थात पतझड़, तो यहाँ पर N को नहीं पढ़ा जा रहा। ठीक उसी प्रकार कोलम का अर्थ होता है खंबा, तो यहाँ भी एम के बाद N है तो N को नहीं पढ़ा जाएगा। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.